हेलो फ्रेंड्स तो आज जो हम लोग सुरू करने वाले वह एक्सरसाइज 10.5 और 10.5 है कि डिविजन आप पॉलिनोमियल बाई पॉलिनोमियल तो चलिए सुरू करते हैं फर्स्ट है 35 x प्लस 28 और इसको में डिवाइड करना है 5 x प्लस 4 से कैसे करेंगे इन दोनों के बीच में क्या कॉमन है 7 कमन है तो हम लोग 7 कमन है लिए 7 5 जा 35 प्लस 7 4 जा 28 और 5 x प्लस 4 और 5 x प्लस 4 पुरा कार दिये इसकल तो 7 एंसर ठीक है अगर कोश्यों में में नहीं रहता है कि बाइ फैक्टरिजेशन और सिंप्ली रहता है वर्क आउट दो फॉलें दिविजिंस तो वी जा दो दिविजिन इन दिविजिन इन दिवे अलसों लाइक 5 x प्लस 4 जैसे हम लोग 9.5 में देखे थे और यहाँ पे 35 x था प्लस 28 फाइव यहाँ पे 35 यहाँ पे 35 जा 35 तो 35 x हो गया और यहाँ 4 4 7 जा 28 यह साइन चेंज माइनस माइनस यह कैंसल आउट हो गया is equal to कितना है? 7. quotient is equal to 7 यह answer हाना आप चाहिए तो इस तरह से ही बना सकता है यह फिर इस तरह से second 7 P square Q square 9 r minus 27 और डिवाइड करना हमे 63 P q r minus 3 यह थोड़ा सा में संकेप दे रहा है कि यह किस तरह से होगा? by factorization method से हम लोग करेंगे तो सबसे पहले इन दोन में क्या common है? हम लोग वो देख लेता है तो 9 common है तो यहाँ पर 7 है 9 को बाहर निकालेंगे तो 9 7 जे कितना होगा? 63 तो 9 into 7 हो गया P s square q s square यहाँ बचा R minus 3 by 63 P q r minus 3 और r minus 3 cancel कर दिया 9 7 जे 63 और यह 63 यह दोनों भी cancel हो गया फिर बचा क्या? तो P s square minus 1 q s square minus 1 यहाँ पर 11 था is equal to P q. So, this is going to be the answer. next question number 2 2 का 1 6 2 x plus 7 5 x minus 3 और हमें दिवाइट करना है कि से 3 5 x minus 3 यह तो multiplication है यह तर्म से यह तर्म हमलों डिवाइट कर दिया और 3 वंज़ 3 3 2 6 तो हमारा आया 2 into 2 x plus 7 और अधर अनधर वे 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 राइट 4 x plus 14 इस दा answer. इस तरह से next 2 का 2 करते हमलों दिया हुए 33 P q P plus 3 2 q minus 5 और हमें दिवाइट करना है कि से 11 P 2 q minus 5 से 2 q minus 5 2 q minus 5 यह तो cancel out हो गया P से यह P को cancel किये 11 3 is a 33 इस तरह से बचा 3 q और P plus 3 चाहता अब मंडिप्लाई करके भी answer लिख सकते है या फिर यह भी answer you can write now moving to next question question number three factorize the expression and divide them as directed by factorize and then divide हम लोग चलो एक साथी करते है इस तरह से 7 x 3 minus 63 x और हमें दिवाइट करना किस से 7 x minus 3 से उपर वाले को factorize करेंगे क्या कमन लेंगे 7 x कमन लेंगे इधर बचेएगा x square minus 7963 by 7 x minus 3 and इसको लोग लिख सकते हैं क्या इस 7 x x square minus 3 square by 7 x plus 3 or 7 x into x plus 3 x minus 3 a square minus b square के form में था तो इवर a plus b और इस इवर a minus b और इदर होग यह 7 x plus 3 अब x plus 3 x plus 3 cancel होग गया 7 से 7 cancel होग गया x into x minus 3 is the answer और you can write x square minus 3 x even you can write this answer or this one और 3 का 3 में थोड़ा से यह mistake होग यह minus था यहां पे minus यह minus होगा तो plus नहीं कड़ेगा बल्कि minus यह कड़ेगा यह वालर रह जाएगा तो इसका answer आएगा x into x plus 3 हाना थोड़ा सा इसको ध्यान दीजेगा 3 कर 2 3 ps square plus 17 p plus 10 चलो इसको पहले factorize कर लाते हैं तो 10 3 जा 30 हो गया हाना और 30 को अगर हम लोग लिखते हैं तो 15 2 जा 30 इस तरस हो जागा 15 तो 15 और 2 को add करने से 17 आगया तो हम लोग 17 इस तरह से लिख दिए अब इन दोनों में क्या कमन हो सकता है तो 3 p common होगा तो यहां बचा p plus 5 यहां से 2 common लेंगे तो p plus 5 दोनों जागा पर p plus 5 है तो p plus 5 और यहां लिख दिए 3 p plus 2 यह इसका factorization हो गया है और अब जो है जो question था वह हम लोग करते हैं क्या था 3 p square plus 17 p plus 10 और हमें divide करना था p plus 5 से and factorize जो है था वह हम लोग लेते हैं p plus 5 3 p plus 2 by p plus 5 or p plus 5 or p plus 5 cancel हो हो गया तो 3 p plus 2 will be the answer next 3 कर 3 10 x y 14 y square plus 43 जो को कापी को खोली आजा है 43 y minus 21 तो इसे हमें factorize करना है 21 और 14 को तो 7 10 x y bracket में 14 y square plus 49 y minus 6 y minus 21 10 x y अब इन दोन में क्या कमन लेंगे है 7 कमन लेते है 7 y ती हो गया 2 y plus 7 और इसमें से कमन लेंगे 3 2 y plus 7 इस तरह से है 10 x y 2 y plus 7 7 y minus 3 अब जो कोश्यन दिया था वह हम लोग लिख लेते हैं 10 पे 9 करके लिख लो जाना दिक्कत नहीं x y 14 y square plus 43 y minus 21 बाइ 5 x 7 y minus 3 इसका factorization जो है था वहम लोग लिख लेंगे 10 x y 2 y plus 7 7 y minus 3 divided by 5 x 7 y minus 3 7 y minus 3 7 y minus 3 7 minus 3 7 minus 3 cancel है ना अगर term अलाग लाग रहा था तो फिर cancel करना मुस्किल था चो कि यह multiplication है और यह complete घर के अंदर है तो यह complete number हुआ है इसले इसको अब लोग लोग दिवाइट करना है फिर x x x of 5 2 जा 10 इस तरह से हो गया 2 y into 2 y plus 7 यह स्कांसर हुआ next for the last question दिया है 12 p q r 6 p square minus 13 p q plus 6 q square 6 x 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 है इस प्रकार से हम लोग किये 12 PQR 6P2-9PQ-4PQ-6Q2 12PQR क्या कामन लेंगे इन दोना में तो 3P326P 332-9P बहर आगिया तो Q हो गया यहां से कमन लेंगे 2Q224P-236Q-4-2-3-6Q-8-2-3-7-8-3-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8 2q now the given question 12pqr 6p square minus 13pq plus 6q square or divide 6pq 2p minus 3q in the next step we will write 2 12pqr 2p minus 3q 3p minus 2q divide 6pq 2p minus 3q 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 pq 6 2z12 इस तरह से 2r और इधर बचा 3p minus 2q यह अंसर अना और इसी के साथ exercise 10.5 complete होता है पूरा वीडियो देखने के लिए आप से भी का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू वर्यमच